नमस्ते दोस्तों आप सबका फिर से स्वागत है मेरी चैनल पर हमने पिछले वीडियो में देखा कि अबैकस को लेफ्ट हैंड की लास्ट दो फिंगर्स और थम से पकड़ा जाता है और कैल्कुलेशन करते समय अबैकस को उठाना नहीं है इसको कहते हैं रॉड्स इसको कहते हैं आंसर बार और जो बीड्स यहां टच होते हैं वो है आंसर आंसर बार के नीचे वाले बीड्स की वाल्यू है एक एक और उपर वाले बीड्स की वाल्यू है पांच और हर एक sum के बाद right hand के thumb और index finger से इसे clear करना ज़रूरी है calculation हम हमेशा ये middle वाले white rod से ही करते है तो ये rod once की या unit की place की कहलाएगी तो ये rod पे हमें maximum value मिलेगी 9 यानि 5, 6, 7, 8, 9 अब इसके left side ये वाला tense का rod है यहां भी नीचे वाले beads की value 1, 1 और उपर वाले beads की value है 5 पर ये 10s का rod है तो ये bead पर ये 1 और पीछे 0 तो इसकी value हुई 10, 20, 30, 40 और यहां उपर वाले 5 और 0 यानि 50 तो यहां 50, 60, 70, 80, and 90 तो ये rod पे हमें maximum value कितने मिलेगी यहां बिल्कुल सही 90 अब हमें रेखना है कि टीचर्स ट्रेनिंग बुक पेज नमबर 3 यहां सिर्फ एक bead है तो ये हुआ 10 यहां answer बार के उपर एक bead है तो ये हुआ 50 यहां 50, 60, 70 और unit place पे 5 है तो answer हुआ 75 यहां उपर 1 means 50, 60 और unit place पर 1 तो answer हुआ 61 यहां 50, 60, 70 और unit place पर 5, 6, 7 तो answer हुआ 77 अब यहां answer नीचे दिये गए है हमें beads बनाने है तो यहां 5 यानि answer बार के उपर एक bead और यहां 6 यानि answer बार के उपर एक और नीचे एक bead ड्रॉ करेंगे यहां 65 यानि 5, 6 और यहां answer बार के उपर 1 यानि 65 अब यहां answer दिया गया है 99 तो यह 50, 60, 70, 80 और 90 और यहां 5, 6, 7, 8, and 9 अब यहां answer दिया गया है 39 तो 10, 20, 30 और इस तरफ 5, 6, 7, 8, and 9 अब आखरी answer दिया गया है 27 तो 10, 20 और यहां पर 5, 6, and 7 आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद